Welcome to FRONTAGE International Education System, where satisfaction exceeds your expectation. अंग्रेजी शिक्षा के क्षेत्र में एक अनोखा पहल। आज का हमारा टॉपिक है PastPerfectTense. तो आइए जानते हैं PastPerfectTense के बारे में। पहचान, क्रिया प्लस चुका चुकी चुके प्लस था थे थी, ये सिक्स स्ट्रक्चर्स है। इसे आगे डिटेल्स में देखते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। Structure number one, subject plus had plus V three plus R W. Had subject कुछ भी हो, सभी के साथ हैड का यूज। तो आइए सेंटेंस को देखते हैं। वह मुझे आमंत्रित कर चुका था। He had invited me. तुम उससे मिल चुके थे। You had met him. वे लोग अपना काम समाप्त कर चुके थे। They had finished their works. हम लोग कोशिश कर चुके थे। We had tried. वह मुझसे कह चुका था। He had said to me, said to me, he had said to me. तो इस तरह से पॉजिटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर टू को। स्ट्रक्चर नंबर टू, ये नेगेटिव सेंटेंस है, यानी सेंटेंस में नहीं चुका चुकी था थे थी रहने पे हैड नॉट वी थ्री का यूज। जैसे वह मुझे आमंत्रित नहीं कर चुका था। He had not invited me. तुम मुझसे नहीं मिल चुके थे। You had not met him. वे लोग अपना काम समाप्त नहीं कर चुके थे। They had not finished their works. हम लोग कोशिश नहीं कर चुके थे। We had not tried. वह मुझसे नहीं कह चुका था। He had not said to me. इस तरह के नेगेटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर थ्री को। स्ट्रक्चर नंबर थ्री, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी हिंदी के वाक्य में क्या पहले रहने पे इंग्लिश के वाक्य में हैड का पहले यूज। जैसे क्या वह मुझे आमंत्रित कर चुका था? हैड ही इनवाइटेड मी। क्या तुम मुझसे मिल चुके थे? हैड यू मेट हिम। क्या वे लोग अपना काम समाप्त कर चुके थे? Had they finished their works. क्या हम लोग कोशिश कर चुके थे? हैड वी ट्राइड। क्या वह मुझसे कह चुका था? Had he said to me. इस तरह के इंट्रोगेटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर फोर को।
ये स्ट्रक्चर नंबर फोर है इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस, यानी हिंदी के वाक्य में क्या और नहीं रहने पे इंग्लिश के का वाक्य सब्जेक्ट से पहले हैड, यानी had plus subject plus not plus V three plus R W. तो सेंटेंस को देखते हैं, क्या वह, क्या वह मुझे आमंत्रित नहीं कर चुका था? Had he not invited me. क्या तुम उससे नहीं मिल चुके थे? Had you not met him. क्या वे लोग अपना काम समाप्त नहीं कर चुके थे? Had they not finished their works. क्या हम लोग कोशिश नहीं कर चुके थे? Had we not tried. क्या वह मुझसे नहीं कह चुका था? Had he not said to me. इस तरह के इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस को भी आप अपने अनुसार यूज करें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर फाइव को। Structure number five I W. I W का मतलब होता है इंट्रोगेटिव वर्ड, जैसे कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या इत्यादि। कोई भी इंट्रोगेटिव वर्ड को आप रख करके सेंटेंस का यूज कर सकते हैं। जैसे वह मुझे क्यों आमंत्रित कर चुका था? Why had he invited me. तुम कब उससे मिल चुके थे? When had you met him. वे लोग कब अपना काम समाप्त कर चुके थे? When had they finished their works. हम लोग कैसे कोशिश कर चुके थे? How had we tried. वह मुझसे क्यों कह चुका था? Why had he said to me. इस तरह के interrogative sentence with interrogative word को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर सिक्स को। Structure number six, interrogative negative sentence with interrogative word, यानी इंट्रोगेटिव वर्ड के साथ नेगेटिव सेंटेंस। जैसे वह क्यों मुझे आमंत्रित नहीं, नहीं कर चुका था। चुका यहाँ छूट गया, आप चुका ये कर लेंगे। Why had he not invited me. तुम कब उससे नहीं मिल चुके थे? When had you not met him. वे लोग कब अपना काम समाप्त नहीं कर चुके थे? When had they not finished their works. हम लोग कैसे कोशिश नहीं कर चुके थे? How had we not tried. वह मुझसे क्यों नहीं कह चुका था? Why had he not said to me. इस तरह के इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस को भी आप अपने अनुसार यूज करें। तो चलिए देखते हैं इससे, चलिए देखते हैं सम स्पेशल। सम स्पेशल में आप ये पहचान है, देख लें, ये स्ट्रक्चर है, देख लें। तो चलिए देखते हैं इसके सेंटेंस को कि सेंटेंस किस तरह बनाया जाता है। डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था। यहाँ आने से पहले, आने से पहले, जाने से पहले, खाने से पहले, पहुँचने से पहले, पहले पहले वाले को बाद में बनाएँगे। पहले रोगी मर चुका था। The patient had died before the doctor came.
यानी बिफोर वाले को बाद में बनाएंगे, यानी पहले वाले को जो से पहले से पहले रहे तो उसको बाद में बनाएंगे, उसके बाद वाले जो वाक्य होगा उसको पहले बना करके बिफोर सब्जेक्ट भी टू का यूज करें। तो चलिए देखते हैं सेंटेंस को। डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था। The patient had died before the doctor came. Doctor के आने से पहले रोगी मर गया था। The patient had died before the doctor came. मेरे स्कूल पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी। The bell had rung before I reached the school. मेरे स्कूल पहुंचने से पहले घंटी बज गई थी। The bell had run rung before I reached the school. उसके आने से पहले मैंने अपना काम समाप्त कर लिया था। I had finished my work before he came. मुझे स्टेशन पहुंचने से पहले गाड़ी खुल चुकी थी। The train had started before I reached the station. इस तरह के सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करें। तो ये रहा PastPerfectTense. कोई डाउट हो तो कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलता रहे। Thanks for watching, have a nice day.